कहते हैं कि देश में किसी भी नागरिक को महफूज रखने की जिम्मेदारी सरकार अगर किसी को देती है तो सबसे पहले सरकार के जहन में NSG कमांडो का नाम आता है। NSG कमांडो वो कमांडो होता है जो अपने काम में कोई कसर नहीं छोड़ता, तभी तो इसे जीरो एरर फोर्स के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि एनएसजी कमांडो जब कोई ऑपरेशन करता है तो उसमें कोई भी चूक नहीं होती। आज इस खबर में हम कमांडो की बात इसलिए कर रहे हैं क्योंकि दूसरों को अपनी जान पर खेलकर महफूज रखने वाले NSG कमांडो आज खुद पुलिस के दरबार में न्याय की गुहार लगा रहा है। दरअसल मामला मेरठ के थाना रोहटा क्षेत्र के रसूलपुर गांव का है, जहां सोनू चौधरी नाम का एक व्यक्ति एनएसजी ब्लैक कैट कमांडो है और जिसकी तैनाती अभी चेन्नई में है और उनका परिवार मेरठ में रहता है। बीते 10 तारीख को सोनू के भाई पर कुछ दबंग धारदार हथियार से जानलेवा हमला करते हैं, जिसमें कमांडो का भाई गंभीर रूप से घायल हो जाता है, जिसके बाद इलाज के लिए उसे मेरठ के मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया जाता है। वहीं घटना के बाद कमांडो सोनू के पास मेरठ के थाना रोहटा से फोन आया, जिसमें उन्हें बताया गया कि उनके भाई मोनू पर जानलेवा हमला हुआ है और उन्हें इलाज के लिए मेरठ मेडिकल कॉलेज में भर्ती कराया गया है। ये खबर मिलने के बाद सोनू अपने भाई से मिलने के लिए मेडिकल कॉलेज पहुंचे, जहां भाई से मिलने के बाद सोनू ने घटना की जानकारी ली। वहीं घटना को लेकर कमांडो सोनू ने पुलिस से न्याय की गुहार लगाते हुए आरोपियों की जल्द से जल्द गिरफ्तारी की मांग करते हुए कहा कि वो वीआईपी सुरक्षा करके देश की सेवा कर रहे हैं, लेकिन आज उसका ही परिवार महफूज नहीं है। साथ ही सोनू ने बताया कि उनके भाई के द्वारा उन्हें एक वीडियो दी गई है, जिसमें दबंगों ने उनके भाई को जान से मारने की धमकी दे रहे हैं।
हम देश की इतनी सुरक्षा कर रहे हैं, वीआईपी प्रोटेक्शन कर रहे हैं और हमारे खुद के परिवार खतरे में हैं। ऐसे राह चलते लोग जो आठ में तमंचा लेकर घूमते हैं, तो वो अगर हमारे परिवार पर ऐसा हमला कर सकते हैं तो फिर हम देश की क्या सुरक्षा करेंगे। कल तो वो मेरे ऊपर भी हमला कर सकते हैं। मैं यहाँ अपनी नाइन एम ग्लोक पिस्टल या ए के फोर्टी सेवन या एम पी फाइव लेके तो घूम नहीं रहा हूँ। मैं जो देश की सेवा कर रहा हूँ वहाँ मैं क्या हूँ वो एक अलग बात है। मैं देश का एक कमांडो हूँ, वो वहाँ पे हूँ। यहाँ पे मैं एक आम नागरिक हूँ अपने भाई की तरह। तो इसमें तो शायद वो कल मेरे ऊपर भी वार कर सकते हैं, धोखे से पीछे से चार आदमी आगे कर लेंगे तो शायद मैं क्या कर पाऊंगा, कुछ भी नहीं कर पाऊंगा। तो फिर इस देश की जो गवर्नमेंट है वो इनके खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई करके इनको गिरफ्तार करे और इनको कड़ी से कड़ी सजा दे।
वहीं घटना की शिकायत मिलने के बाद मामले को लेकर एसपी देहात कमलेश बहादुर का क्या कुछ कहना है, सुनिए।
एक एनएसजी कमांडो है जिनके भाई यहाँ रोटा गांव में रहते हैं। कुछ व्यक्तियों द्वारा इनके भाई के साथ मारपीट की गई है, जिससे संबंध में थाने पे सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत किया गया है। अभियुक्तों अभी फरार हैं। इनकी गिरफ्तारी कराई जा रही है और शीघ्र गिरफ्तारी करा करके निस्तारण कराया जाए।
वहीं इस मामले पर पुलिस अधिकारियों का कहना है कि इस मामले में थाना रोहटा में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है और घटना को अंजाम देने वाले दबंगों की तलाश की जा रही है और जल्द से जल्द आरोपियों को गिरफ्तार कर सलाखों के पीछे भेजा जाएगा। Punjab Kesari टीवी के लिए मेरठ से आदिल रहमान की रिपोर्ट।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को Subscribe करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।